जय हिंद दोस्तों, आज का क्वेश्चन जो एवरेज पर है, if the average of 40, 10, 25, 20, 35 x is 25 then the value of x, मतलब अगर 10, अगर 40, 10, 25, 20, 35 x, x कोई डिजिट है जिसका वैल्यू हम लोगों को नहीं मालूम है, उन सब का एवरेज अगर 25 है तो फिर x का वैल्यू क्या होगा। जैसा कि हम लोग को मालूम है कि एवरेज निकालने के लिए एवरेज का फॉर्मूला आता है average equal to sum of value divided by total number of value. तो यहाँ पे जो गिवन डेटा है उससे सम ऑफ वैल्यू निकालना है। क्या डेटा दिया हुआ है यहाँ पे, आइए देखते हैं। सम ऑफ वैल्यू होगा 40 plus 10 plus 25 plus 20 plus 35 plus x divided by total number of value. जितने नंबर ऑफ वैल्यू हैं, जितने भी डिजिट है, उन सबको काउंट करने पे जितना आएगा वो, वो निकलना होता है। टोटल नंबर वैल्यू क्या होता है, जितने नंबर ऑफ काउंट है, जितने नंबर ऑफ यहाँ पे वैल्यू दिए हुए हैं। यहाँ पे टोटल नंबर कितना है, 1 2 3 4 5 6, 6 है, 6 आ जाएगा यहाँ पे। इन सब का अगर एवरेज 25 होता है तो x का वैल्यू हम लोग को निकालना है। इन सबको ऐड करने पे कितना आएगा, देयरफॉर 130 प्लस x, सारे डिजिट है उन सबको ऐड करने के बाद 130 plus x, total number value 6 है, कितने आते हैं सब, कितना होगा इस सबका एवरेज क्या दिया हुआ है यहाँ पे 25। Therefore 130 plus x equal to 25 into 6, 150। तो 130 plus x equal to 150, then x का वैल्यू क्या होगा, 150 या 130 है वो माइनस में चला जाएगा, यहाँ पर प्लस में है साइन में तो यहाँ जाके माइनस हो जाएगा, 130 equal to equal to 20। Then x का वैल्यू क्या निकला, x इक्वल टू 20। यहाँ पे जो x का वैल्यू है वो 20 आया। अब यहाँ पे x का वैल्यू निकल गया, x इक्वल टू 20, ये इसका x का वैल्यू आ गया, x इक्वल टू 20 आ गया। अब ये सही है कि गलत है ये कैसे चेक करेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन में दिया इन सब का एवरेज 25 है। अगर हम इस x का वैल्यू, इस x का वैल्यू जो 20 है अगर यहाँ पे पुट कर दे, उन सब का एवरेज निकालेंगे 25 आएगा। आइए इसे कैसे करते हैं देखते हैं।
40 plus 10 plus 25 plus 20 plus 35 plus x का वैल्यू क्या आया था? X का वैल्यू यहाँ पे 20 आया था, तो इस 20 डालेंगे यहाँ पे, divided by total number value कितने थे? 6। इन सबको ऐड करने पे कितना आएगा? 150। 150 divided by 150 divided by 6। इससे इसको डिवाइड करेंगे, 6 टू जा 12, 3 बचा, 6 फाइव जा 30। यहाँ पे क्या निकला? इन सब का एवरेज, इन सब का एवरेज 25 निकला। दिस मीन कि जो x का वैल्यू निकला है ये बिल्कुल करेक्ट है। Thank you.
If you like my video, then please subscribe my channel and press the like button also. And if you'd like to watch this type of more new videos, then press the bell icon and share more and more these videos to your friends. अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो कृपया मेरे चैनल को subscribe करें और like बटन को भी दबाएं। और अगर इस प्रकार के नए वीडियो देखना चाहते हैं तो बेल आइकन को जरूर दबाएं और इस वीडियो को अपने दोस्तों को अधिक से अधिक share करें।